देश के कृषि क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ती जा रही है। पहले से ज्यादा खेतीहर भूमि का मालिकाना हक अब औरतों के पास है। ऐसा कहना है 2018 में जारी हुए कृषि census का। इसके मुताबिक जहां 2010-11 में 12.8 फीसदी औरतें खेतीहर भूमि की मालिक थीं, वहीं ये आंकड़ा 2015-16 में 14 फीसदी हो गया। इन जमीनों पर औरतें न सिर्फ खुद खेती करती हैं, बल्कि खेतीहर मजदूरों से भी काम लेती हैं। देश में कुल 20.44 मिलियन हेक्टेयर जमीन पर महिलाएं खेती में जुटी हैं। इसका सबसे ज्यादा भाग आंध्र प्रदेश में है, जहां ये 12.55 प्रतिशत है। इसके बाद महाराष्ट्र में 11.6 फीसदी, बिहार में 11.2 फीसदी, उत्तर प्रदेश में 8.9 फीसदी, कर्नाटक और केरल में 8.5 फीसदी, तमिलनाडु में 7.6 फीसदी, तेलंगाना में 6.7 फीसदी, मध्य प्रदेश में 5.8 फीसदी, गुजरात में 4.3 फीसदी, राजस्थान में 3.8 फीसदी और छत्तीसगढ़ में 2.7 फीसदी खेती पर महिलाओं का मालिकाना हक है। आसान भाषा में कहें तो इन्हीं बारह राज्यों में उस जमीन का बयानवे फीसदी भूभाग है जहां महिलाएं खेती करती हैं। एक और दिलचस्प बात जो इस census में निकल कर आई वो ये है कि 2015-16 में 2010-11 के मुकाबले अनुसूचित जातियों द्वारा जोती जाने वाली जमीन में एक दशमलव आठ फीसदी की कमी आई, जबकि उसी समय दलित महिलाओं के मालिकाना वाले जमीन में दस दशमलव सात फीसदी की वृद्धि हुई और दलित मर्दों की जमीन में तीन दशमलव दो फीसदी की गिरावट दर्ज हुई। आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 के मुताबिक कृषि क्षेत्र में महिलाओं को हासिल कुल रोजगार का 80 फीसदी है। इनमें 33 फीसदी खेतीहर मजदूर और 48 फीसदी खुद किसान हैं। भारत में पिचासी फीसदी गांव की औरतें कृषि में लगी हुई हैं, पर मालिकाना हक 14 फीसदी महिलाओं के ही पास है। केवल 7 फीसदी महिलाओं के पास भूमि के मालिकाना अधिकार के साथ बिहार में स्थिति सबसे खराब है, जबकि कृषि क्षेत्र में पचास दशमलव एक फीसदी से अधिक महिलाएं वहां सक्रिय हैं। सर्वे के मुताबिक रोजगार के लिए मर्दों के शहर जाने से खेती का स्त्रीकरण हो गया है। यही वजह है कि किसान, उद्यमी और मजदूर के रूप में महिलाओं की संख्या बढ़ रही है। Bureau report, Go News.